Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग january 2021 के बेस्ट 100 MCQ को पढ़ने वाले हैं। ठीक है, एग्जाम से पहले पढ़ के ही जाना है रिवीजन के लिए। जितने भी इसमें क्वेश्चन है ये सब क्रीम क्वेश्चन है। बहुत सारे क्वेश्चंस में से जो है सिलेक्ट करके यहाँ पर आपके लिए 100 MCQ तैयार किया गया है, ताकि जो है रिवीजन में ज़्यादा टाइम ना लगे, है ना। देने के लिए 200 क्वेश्चंस भी दे सकते थे, बट कोई फ़ायदा नहीं है। जो ये 200 में से जो ऐसे 100 हैं जो कि आप इग्नोर नहीं कर सकते थे, इसको आप कह सकते हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वैसे ही क्वेश्चंस यहाँ पर दिए गए हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना ये इंपॉर्टेंट सेशन। सबसे पहले MCQ स्टार्ट करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हैं, कुछ न्यूज़ है, वो आप ध्यान दे लीजिए। ओके, तो देखिए उमेश सिन्हा जो हैं, Umesh Sinha has been named as the Deputy Election Commissioner in the Election Commission of India। ठीक है, ये डेप्यूटी इलेक्शन कमिश्नर जो है बने हैं उमेश सिन्हा। इंपॉर्टेंट टेक वेज क्या है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए कि Chief Election Commissioner of India कौन है, तो सुनील अरोरा हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर कब फॉर्म्ड हुआ था, तो ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी 1950 को। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का हेड क्वार्टर कहाँ है, न्यू दिल्ली में है। इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है ये उमेश सिन्हा। नेक्स्ट है the central government has approved the extension of the term of ISRO chairman K Sivan. तो के शिवन का जो टेन्योर है वो एक साल के लिए और बढ़ा दिया गया है। ओके, वो रिटायर होने वाले थे 14 जनवरी को, लेकिन उनका एक ईयर और उनको बढ़ा दिया गया है, तो ये भी इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कि इसरो के इस वक्त चेयरमैन कौन है, तो वो हैं के शिवन। हेड क्वार्टर कहाँ है इसरो का, तो बेंगलुरु कर्नाटक में है। इसरो कब स्टैब्लिश्ड हुआ था, तो 15 अगस्त 1969 को इसरो स्टैब्लिश्ड हुआ था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स क्या है, शोमा मंडल। शोमा मंडल जो है ये चेयरमैन बनी है Steel Authority of India Limited, यानी इसको शॉर्ट में बोलते हैं सेल, SAIL। Okay, तो ये शोमा मंडल जो है ये चेयरमैन बनी है स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की। नेक्स्ट है सुनीत शर्मा। ये जितने भी अपॉइंटमेंट्स हैं ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सु, सुनीत शर्मा जो हैं ये बने हैं chairman and CEO of railway board. Okay, Suneet Sharma, ये क्वेश्चन 100% है कि एग्जाम में आएगा। सुनीत शर्मा जो है बने हैं new chairman and CEO of railway board के। नेक्स्ट है defence research and development organisation, जिसको DRDO भी बोलते हैं, ये इस बार अपना सिक्सटी थर्ड फाउंडेशन डे मनाया है। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है, अब यहाँ से जो है MCQ क्वेश्चन स्टार्ट होता है। पहला क्वेश्चन है कि justice Hima Kohli has been appointed as the first ever female chief justice of the high court. न्यायमूर्ति हिमा कोहली को डैश के उच्चतम न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर, ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाएगा आपका डी। ठीक है, तेलंगाना यहाँ पे राइट आंसर होगा। The senior most जज of Delhi high court justice Hima Kohli has been appointed as the new chief justice of Telangana high court. ठीक है, ये प्रेजेंट टाइम में दिल्ली की, दिल्ली हाई कोर्ट की जो है सीनियर जज थी, ये अब अपॉइंट हो गई हैं new chief justice of Telangana high court की। और इसके साथ ही she is the first women to be sworn in as chief justice of Telangana high court, और ये पहली महिला होंगी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको एक फिर से एक बार रिवाइज कर लीजिए, justice Hima Kohli. Next question क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है the world's first double stack long haul container train was flagged off by PM Modi recently. The train run, the train will run between which state? तो हाल ही में पीएम मोदी जो हैं दुनिया की पहली double stack long haul container train को हरी झंडी दिखाई है। किन राज्यों के बीच ये चलने वाली है ट्रेन, किन राज्यों के बीच चलेगी ये ट्रेन? तो राइट आंसर क्या होगा? तो हरियाणा और राजस्थान के बीच में। ओके, हरियाणा और राजस्थान के बीच में ये ट्रेन चलने वाली है। पीएम जो है यहाँ पर हरी झंडी दिखा दिए हैं। Okay, next question, question number third है, a general manager at RBI dash has authored his book, authored his debut book right under our nose. तो आरबीआई के महाप्रबंधक ने अपनी पहली पुस्तक राइट अंडर our nose जो है ये लिखी है। उनका नाम क्या है? उनका नाम है आर गिरिधरन। ठीक है, इनका नाम क्या है? आर गिरिधरन। तो एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है राइट अंडर our nose के ऑथर कौन है? तो आर गिरिधरन। नेक्स्ट है question number four, name the Indian American who has taken over as the first chief information officer of the US Army. उस भारतीय अमेरिकी का नाम बताइए जिसने अमेरिकी सेना में सेना के पहले मुख्य सूचना अधिकारी के रूप में पदभार संभाला है। उनका क्या नाम है? उनका नाम है राज अय्यर। ओके, इनका नाम क्या है? राज अय्यर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये है Raj Iyer. Next question, question number five, who among the following has been appointed as chief justice of Guwahati high court? Guwahati high court के जो हैं, गुवाहाटी उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है किसको? गुवाहाटी हाई कोर्ट का। इनका नाम है सुधांशु धूलिया। सुधांशु धूलिया जो है ये जो है अब क्या बने हैं? Chief justice Gujarat high court के। Next question number six, justice dash was sworn in as the new chief justice of Sikkim high court. Sikkim high court के कौन बने हैं चीफ जस्टिस?
तो ये बने हैं कौन? जितेंद्र कुमार महेश्वरी। ओके, जितेंद्र कुमार महेश्वरी जो हैं ये बने हैं सिक्किम हाई कोर्ट के new chief justice, Jitendra Kumar Maheshwari. Question number 7 है, dash has been appointed British high commissioner to India. Dash को भारत के, भारत में ब्रिटिश उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed British high commissioner to India, और उनका नाम है अलेक्जेंडर एलिस। अलेक्जेंडर एलिस इनका नाम है। Next question, question number 8, Who among the following has been appointed as the Chief Justice of Uttarakhand High Court? Uttarakhand High Court के चीफ जस्टिस के बारे में पूछा गया है। क्या होगा right answer? Option number A, Raghavendra Singh Chauhan. राघेन-, राघवेंद्र सिंह चौहान जो हैं ये चीफ जस्टिस बने हैं उत्तराखंड हाई कोर्ट के। उत्तराखंड के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन बने हैं? Raghavendra Singh Chauhan. Question number 9, which state union territory launch the Satark Nagrik mobile app with relation to corruption? भ्रष्टाचार के संबंध में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने सतर्क नागरिक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? ये लॉन्च किसने किया है? तो जम्मू एंड कश्मीर ने किया है Satark Nagrik mobile app. Okay, Jammu and Kashmir. Question number 10 है, Central African Republic president Touadera won the re-election recently. What is the capital of the Central African Republic? मध्य अफ्रीकी गणराज्य के राष्ट्रपति तोयडेरा ने हाल ही में फिर से चुनाव जीता है। मध्य अफ्रीकी गणराज्य की राजधानी क्या है? कैपिटल पूछा है यहाँ पर। राइट आंसर क्या होगा? बंगुई। ठीक है, बंगुई जो है कैपिटल है। ये पूछ सकता है आपके एग्जाम में कि टॉडेरा जो है ये कहाँ के बने हैं, कहाँ प्रेसिडेंट, तो क्या हो सकता है यहाँ पे राइट आंसर? ठीक है, बॉगुनी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, next, Abhishek Yadav was appointed as the first deputy general secretary of which of the following sports federation? Abhishek Yadav को निम्नलिखित में से किस खेल महासंघ के पहले उप महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर क्या होगा? फुटबॉल। ठीक है, अभिषेक यादव को, ठीक है, किसमें जो है अपॉइंट किया गया है? First deputy general secretary, football is the right answer. Question number 12 है, Dash overtakes Amazon Jeff Bezos to become the world's richest person. First number पे जेफ बेजोस चल रहे थे, अमेजॉन के फाउंडर, वो जो है उनको पीछे करते हुए दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बनने वाले जो हैं वो कौन है? राइट आंसर क्या होगा? तो एलन मस्क। ठीक है, एलन मस्क जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13, प्रवासी भारतीय दिवस, ठीक है, या और एनआरआई डे, दोनों सेम है। ये किस दिन को सेलिब्रेट होता है? राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर नाइन्थ जनवरी को। तो प्रवासी भारतीय दिवस कब होता है? नाइन्थ जनवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 14, what is the theme of the Pravasi Bharatiya Divas 2021? Theme पूछा गया है यहाँ पर, प्रवासी भारतीय दिवस का थीम क्या था? What is the theme of Pravasi Bharatiya Divas 2021? Correct answer यहाँ क्या होगा 14 का? तो ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, कंट्रीब्यूटिंग टू आत्मनिर्भर भारत। प्रवासी भारतीय दिवस 2021 का थीम था contributing to Atmanirbhar Bharat. Next question, question number 15, when is the world Hindi day observe globally? हर साल हिंदी डे कब होता है? विश्व हिंदी दिवस तो 10 जनवरी को होता है। Tenth January will be your right answer. 10 जनवरी को हर साल क्या होता है? विश्व हिंदी दिवस। और ये कब से हो रहा है? जनवरी 10 2006 से। Next, Sumona Guha has been appointed as the senior director of dash by the Joe Biden transition administration. तो सुमोना गुहा को जो बिडेन ट्रांजिशन एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा डैश के वरिष्ठ निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है, यानी साउथ एशिया यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, senior director of South Asia. Question number 17, the dash edition of the Kolkata International Film Festival held in West Bengal recently. तो ये कैमा एडिशन था, कोलकाता अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का डैश संस्करण हाल ही में पश्चिम बंगाल में आयोजित किया गया। कैमा संस्करण था, ट्वेंटी सिक्स्थ संस्करण था, ट्वेंटी सिक्स्थ एडिशन था। Next question, question number seventeen, sorry eighteen, A coffee table book named Modi India Calling 2021 has been released on the occasion of 16th Pravasi Bharatiya Divas. The book of the book is the idea of. तो सोलहवें प्रवासी भारतीय दिवस के अवसर पर मोदी इंडिया कॉलिंग 2021 नामक एक कॉफ़ी टेबल बुक का विमोचन किया गया है। पुस्तक डैश का विचार है, किसका विचार है?
तो ये है विजय जॉली का, ठीक है, Vijay Jolly. Next question number 19, Twitter has deleted new tweets posted by US President Donald Trump on official government account and dash suspended the account of his presidential campaigning. Twitter ने अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप द्वारा आधिकारिक सरकारी खाते डैश पर पोस्ट किए गए नए ट्वीट्स को हटा दिया है और उनके राष्ट्रपति अभियान के खाते को निलंबित कर दिया है। तो वो कौन सा अकाउंट था? वो अकाउंट था at the rate P O T U S, at the rate P O T U S. Question number 20 क्या है? क्वेश्चन नंबर 20 है, a passenger plane of Indonesia Sriwijaya Air carrying 62 peoples on board crashed into water of Jakarta. What was the name of the plane? तो एक बहुत ही अप्रिय दुर्घटना हो गया था। इंडोनेशिया के श्री विजय एयर का एक यात्री विमान 62 लोगों को ले जा रहा था जो जकार्ता के पास पानी में दुर्घटनाग्रस्त हो गया। विमान का नाम क्या था? ठीक है, ले जा रहा था तो विमान का नाम क्या था? विमान का नाम था Boeing 737-500। Boeing 737-500 उसका नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 21, when is the national Hindi day is celebrated in India? तो भारत में राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 14 सितंबर को, ठीक है, 14 सितंबर को। Next question, question number 21, 22। Question number 22 है, who among the following has been appointed as senior director for technology and national security for security by Joe Biden? Okay, तो निम्नलिखित में से किसे जो बिडेन द्वारा प्रौद्योगिक एवं राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए वरिष्ठ निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो किसे अपॉइंट किया गया है senior director for technology and national security by Joe Biden? तो तरुण छाबड़ा को नियुक्त किया गया है, Tarun Chhabra. Okay, question number 23, The inaugural ceremony of 26th Kolkata International Film Festival was virtually attended by Bollywood superstar and West Bengal's brand ambassador Dash from Mumbai. तो 26वें कोलकाता अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के उद्घाटन समारोह में बॉलीवुड सुपरस्टार और मुंबई से पश्चिम बंगाल के ब्रांड एम्बेसडर डैश ने भाग लिया है। तो वो कौन है? वो है one and only Shahrukh Khan. Okay, Shahrukh Khan is the right answer. Next question क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है 24।
नेशनल यूथ डे, राष्ट्रीय युवा दिवस, ये हर साल कब मनाया जाता है? ट्वेल्थ जनवरी को, on the auspicious occasion of Swami Vivekananda birth anniversary. Next question, question number 25, which country is the focus country of the 51st International Film Festival of India? Bharat के इक्यानवे अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का फोकस देश कौन सा था? फोकस देश कौन सा था? इक्यानवे अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का फोकस देश था वो कौन था? तो बांग्लादेश। ठीक है, फोकस देश जो है वो कौन था? Bangladesh. Bangladesh has been chosen as the country in focus for the 51st International Film Festival of India. Next question, who has been chosen as the official representative of BCCI for the ICC board meeting? ICC board की बैठक के लिए बीसीसीआई के आधिकारिक प्रतिनिधि के रूप में किसे चुना गया था? ठीक है, किसे चुना गया है? वो है जय शाह। ठीक है, Jay Shah is the right answer. Question number 27, National Road Safety Month 2021 will be organised by the Ministry of Road Transport and Highway from. राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा माह 2021 का आयोजन सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय द्वारा डैश से किया जाएगा। तो वो कौन सा मंथ होगा? वो होगा एटीन्थ जनवरी से लेकर सेवनटीन्थ फरवरी तक। ठीक है, एटीन जनवरी से लेकर सेवनटीन्थ फरवरी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Jigmet Dolma recently won fourth place at the Dhaka Marathon 2021. From which state या यूनियन टेरिटरी ऑफ इंडिया से is from? तो जिगमेट डोलमा जो हैं उन्होंने हाल ही में ढाका मैराथन 2021 में चौथा स्थान जीता है। वह भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश से आती हैं? वो आती हैं लद्दाख से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 29, 29 में है oldest living Olympic champion Agnes Keleti turn 100 recently, which country did she represent? तो सबसे उम्र दराज ओलंपिक चैंपियन एग्रेस कैलेटी हाल ही में 100 साल की हो गई हैं, 100 ईयर्स की ये हो गई हैं। उसने जो है किस देश का प्रतिनिधित्व किया था? किस देश से वो आती हैं? वो आती है हंगरी से। हंगरी, और अभी तक इनके अंदर का जो हंगर है वो गया नहीं है खेल के प्रति। ठीक है, एग्नीस कैलिटिका, ठीक है, हंगरी की हैं। अच्छा नाम है, भूलेंगे भी नहीं इसको हम लोग, है कि नहीं। Next question, question number thirty. Question number thirty में क्या है? In 2021 we are observing dash birth anniversary of Swami Vivekananda. 2021 में हम स्वामी विवेकानंद की डैश जयंती मना रहे हैं। तो कैमी जयंती है वो, वो है 158 जयंती। ओके, 158 जयंती। स्वामी विवेकानंद जी का जन्म कब हुआ था? वो हुआ था 12 जनवरी 1863 को, है ना, और 1869 में Mahatma Gandhi. Next question, what is the theme of National Youth Day 2021? राष्ट्रीय युवा दिवस 2021 का विषय क्या है? विषय था channelising youth power for nation building. Okay, channelising youth power for nation building, राष्ट्र निर्माण के लिए युवा शक्ति को चैनलाइज करना, ये इस बार का थीम था। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स है कि इस बार जो है फर्स्ट टाइम हिस्ट्री में ऐसा हुआ है कि यूनियन बजट जो पेश हुआ है 2021 का वो पेपरलेस था, है ना। ओके, निर्मला सीतारमन फाइनेंस मिनिस्टर हैं। ओके, और minister of state in the ministry of finance and corporation affairs वो कौन है? अनुराग ठाकुर। मणिपुर के सीएम कौन है? ठीक है, बीरेन सिंह है। इन्होंने अभी इनाग्रेट किया है चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल। नेक्स्ट है 32, भारत का रैंक क्या है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में? ठीक है, very very important passport index है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारत का रैंक क्या रहा है? वो रहा है एटी फिफ्थ। ओके, एटी फिफ्थ जो है यहाँ पर राइट आंसर है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत का रैंक कितना है? Eighty fifth. Next, next question है, who is the author of the book the population myth Islam family planning and politics in India? The population myth Islam family planning and politics in India पुस्तक के लेखक कौन हैं? पुस्तक के लेखक हैं एस वाई कुरैशी। ठीक है, S Y Qureshi. Question number 34, which country was the host of the One Planet Summit 2021 held in collaboration with US and World Bank? संयुक्त राष्ट्र और विश्व बैंक के सहयोग से आयोजित वन प्लानेट समिट 2021 का मेजबान कौन सा देश था? कौन सा देश होस्ट कर रहा था? तो ये कर रहा था फ्रांस। ठीक है, वन प्लानेट समिट 2021 है ना, कौन सा कंट्री होस्ट कर रहा था? फ्रांस।
Question number 35, which country has top the Henley passport index 2021? और इसी पासपोर्ट में भारत का रैंक कितना था? 85th। और इस पासपोर्ट इंडेक्स में जो नंबर 1 पोजीशन पे है वो है कौन? जापान। ठीक है, इसके पासपोर्ट का रैंक सबसे ऊपर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, after UK PM Boris Johnson withdrawal, Suriname's India's origin president is to be Republic Day chief guest. Name Suriname's India origin president. तो देखिए 26 जनवरी को परेड होता है, उस दिन चीफ गेस्ट कौन थे? तो जॉन, आ, बोरिस जॉनसन थे, यूके के पीएम। इन्होंने अपना नाम विथड्रॉ कर लिया। तो अब यहाँ क्वेश्चन पूछा है कि बी, आ, ब्रिटेन के पीएम बोरिस जॉनसन के हटने के बाद सूरीनाम के भारतीय मूल के राष्ट्रपति गणराज, गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि होंगे, है ना। तो सूरीनाम के भारतीय मूल के राष्ट्रपति का नाम बताइए, इनका नाम क्या है? इनका नाम है चंद्रिका प्रसाद संतोखी, है ना। इनका नाम ये इंडियन ओरिजिन है। Next 37, Manipur governor doctor Najma Heptulla has virtually released a book titled Making of a General a Himalaya Echo authored by. तो मणिपुर के राज्यपाल डॉक्टर नजमा हेपतुल्ला ने वस्तु द्वारा लिखित making of, making of a general a Himalaya Echoes नामक पुस्तक का विमोचन किया है। यह था किसका? कोनसम हिमालय सिंह का, है ना। The fourth edition of the Cherry Blossom Festival was virtually inaugurated in. तो फोर्थ एडिशन जो चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल का था, क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि ये चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल कहाँ का है, तो आपको जवाब क्या देना होगा? मणिपुर। ठीक है, मणिपुर आपको इसका आंसर देना होगा। Next question, question number 39, Who among the following is the author of the book The Population Myth, Islam, Family Planning and Politics in India? ये अभी हम लोगों ने किया था, वापस से ये रिपीट हुआ है। तो एस वाई कुरैशी इनका नाम है, S Y Qureshi. Next question है question number 40, what is the theme of One Planet Summit 2021? One Planet Summit 2021 का थीम क्या था? इसका थीम था let's act together for nature, आइए प्रकृति के लिए एक साथ कार्य करें। ठीक है, next question, question number 41, which hospital won the Kayakalp award for the third consecutive year this time? तो किस अस्पताल ने इस बार लगातार तीसरे वर्ष कायाकल्प पुरस्कार जीता है? Third times, not a single times, third times. ये है आई ए आई आई एम एस भुवनेश्वर। ठीक है, तो ए आई एम्स भुवनेश्वर जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तीन बार लगातार जीता है Kayakalp award. Next, Sadyr Japarov has won the presidential election of which country? तो सदीर जापरोव ने किस देश का राष्ट्रपति चुनाव जीता है? वो देश कौन सा है? किर्गिस्तान है उस देश का नाम। ठीक है, Sadyr Japarov Kyrgyzstan is the right answer. Next question, question number 43. In India the armed force veterans day is observed each year on. Bharat में सशस्त्र बल वयोवृद्ध दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 14 जनवरी को। ठीक है, fourteen January is the right answer. Next question, question number 44. Which of the following state inaugurated fire park to educate and bring awareness on basic fire safety measures among the people, particularly the students? तो निम्नलिखित में से किस राज्य ने लोगों, विशेष रूप से छात्रों के बीच बुनियादी अग्नि सुरक्षा उपायों को उपायों पर शिक्षित और जागरूकता लाने के लिए फायर पार्क का उद्घाटन किया है? ठीक है, एजुकेट किया जाएगा बच्चों को कि कैसे वो सिचुएशन टैकल किया जाना चाहिए। तो ये किया है किसने? ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, Odisha is the right answer. ठीक है, उड़ीसा के जो सीएम है नवीन पटनायक, है ना, उड़ीसा के जो सीएम हैं नवीन पटनायक, उन्होंने ही ये इनाग्रेशन किया है। नेक्स्ट है 45, Elon Musk own electric vehicle company Tesla has registered a fully own subsidiary in dash. तो एलॉन मस्क का जो है आपको स्वामित्व वाली इलेक्ट्रॉनिक वाहन कंपनी टेस्ला ने डैश में एक पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी पंजीकृत की है। कहाँ पे किया है ये? तो बेंगलुरु में किया है। Okay, Bengaluru is the right answer. Next question क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन 46 में देखते हैं हम लोग। When is the Indian army day observed? Indian army day कब होता है? ये होता है 15 जनवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हम लोग 47, the fifty first I F F I is celebrating the work of which legendary Indian film maker? तो इक्यानवा आई एफ एफ आई किस महान भारतीय फिल्म निर्माता के काम का जश्न मना रहा है? और उनका नाम है सत्यजीत रे। चलिए नेक्स्ट देखें हम लोग।
48, India first indigenous dash machine pistol has been jointly developed by DRDO and our Indian Army. तो भारत की पहली स्वदेशी डैश मिशन मशीन पिस्टल को डीआरडीओ और भारतीय सेना द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया है। टे, ये नाइन एम एम को किया गया है, ठीक है, नाइन एम एम को। India first indigenous nine M M machine pistol has been jointly developed by DRDO and Indian Army. Question number 49 क्या है? In 2021 the Indian Army is observing which edition of the Army Day of India? 2021 में भारतीय सेना भारत के सेना दिवस के किस संस्करण का अवलोकन कर रही है? सेवेंटी थर्ड, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 50 क्या है? Who among the following has been appointed as the new chief executive officer of Intel? तो निम्नलिखित में से किसे इंटेल का नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है? इनका नाम क्या है? पैट जेलसिंगर इनका नाम है। Next 51, when was the first Parakram Diwas celebrated? पहला पराक्रम दिवस कब मनाया गया है? कब मनाया गया है? ट्वेंटी थर्ड जनवरी 2021 को, ठीक है। ट्वेंटी थर्ड जनवरी 2021 को फर्स्ट पराक्रम दिवस सेलिब्रेट किया गया है। और ये देखिए वो कब क्यों किया गया है, क्योंकि ऑस्पिशियस ओकेजन था, वन ट्वेंटी फिफ्थ बर्थ एनिवर्सरी था नेताजी सुभाष चंद्र बोस का, ठीक है। एक्सप्लेनेशन भी दिया हुआ है, पीडीएफ आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर लेना, उसके बाद इस पीडीएफ को एक बार रीड भी कर लेना, ठीक है। और इस पीडीएफ से जो रिलेटेड जितने भी एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं ये मैं अपने एसटी पोर्टल, ठीक है ना, जो मेरा एप्लीकेशन है SSC Crackers का, वहाँ पे भी जो है मैं इस क्वेश्चन जो है डाल देंगे ताकि आप वहाँ पर टेस्ट के रूप में इसका वापस से प्रैक्टिस कर लें। Okay, next, when was the fifty first International Film Festival of India held? Bharat का इक्यानवा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया था? ये किया गया था गोवा के पणजी में। Next question, question number 53, which film won the Golden Peacock Award in the fifty first I F F I awards? तो इक्यानवे I F F I पुरस्कारों में किस फिल्म ने गोल्डन पीकॉक पुरस्कार जीता है? ये जीता है इनटू द डार्कनेस, ठीक है, इनटू द डार्कनेस ने जीत लिया है।
Next question, Which country participated with Indian Air Force in the first bilateral air exercise, exercise Desert Knight 21, held at Jodhpur? Jodhpur में आयोजित प्रथम द्वितीय वायु अभ्यास एक्सरसाइज, ठीक है, डेजर्ट नाइट 21 में किस देश ने भारत वायु भारतीय वायुसेना के साथ भाग लिया था? ये लिया था फ्रांस ने, ठीक है, फ्रांस ने लिया था। फ्रांस के साथ कुछ और इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज होते हैं, जैसे वरुणा होता है, गरुड़ा होता है, शक्ति होता है। वरुणा जो कि नवल एक्सरसाइज है, एयर एक्सरसाइज गरुड़ा है और आर्मी एक्सरसाइज शक्ति है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Who became the first female fighter jet pilot to be part of Indian Air Force tableaux in in a Republic Day parade? तो क्वेश्चन क्या है यहाँ पर कि गणतंत्र दिवस परेड में भारतीय वायुसेना की झांकी का हिस्सा बनने वाली पहली भारतीय फाइटर जेट पायलट कौन बनी थी? इनका नाम क्या था? इनका नाम था भावना, ठीक है, भावना कांत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number 56, Which country tri-service force contingent participated in India 72nd Republic Day parade? Bharat के बहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में किस देश की ट्राई सर्विस फोर्स की टुकड़ी ने भाग लिया? तो क्या होगा यहाँ पे राइट आंसर? बांग्लादेश का, ठीक है। Who was the only foreigner to receive Padma Vibhushan award in 2021? 2021 में पद्म विभूषण पुरस्कार पाने वाले एकमात्र विदेशी कौन थे? सिर्फ एक ही थे ये, और ये कौन थे? शिंजो अबे, ठीक है, शिंजो अबे जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। Next question, Who recently got appointed as the managing director of State Bank of India? हाल ही में भारतीय स्टेट बैंक के प्रबंध निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ये किया गया था किसका? स्वामीनाथन, ठीक है, जानकीरमन को और अश्वनी कुमार तिवारी को, ठीक है। तो स्वामीनाथन और अश्वनी कुमार तिवारी जो हैं इनको नियुक्त किया गया है। Next question number 59, What is India's rank among the worst hit countries due to extreme weather event as per the 16th edition of Global Climate Risk Index 2021? तो ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स में भारत का रैंक पूछा गया है। भारत का रैंक कितना था? सेवेंथ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number 60, क्वेश्चन नंबर 60 है, Which organization released the framework statement on development and regulatory policy? किस संगठन ने विकासात्मक और नियामक नीतियों पर व्यक्तित्व की रूपरेखा जारी की? तो ये कौन सा होगा यहाँ पर? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने, ठीक है, Reserve Bank of India. Next question है, What was India's rank in the 2020 corruption perception index released by Transparency International? तो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में भारत का रैंक 86 जो है भारत का रैंक था। Next question, question number 62, What was the theme of 51st edition of 2021 World Economic Forum annual meeting the Davos Agenda 2021? तो 2021 विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक के इक्यानवे संस्करण द दावोस एजेंडा 2021 का विषय क्या था? थीम पूछा गया यहाँ पर। थीम था a crucial year to rebuild trust. Theme क्या था? A crucial year to rebuild trust. Next question है क्वेश्चन नंबर 63, भारत का रैंक पूछा गया है Asia Pacific personalised health index 2020 के रिपोर्ट में। Asia Pacific personalised health index 2020 के रिपोर्ट में भारत का रैंक था टेंथ, ठीक है, दसवां रैंक था भारत का। नेक्स्ट क्वेश्चन 64 है, World Economic Forum launched the first of its kind platform Edition Alliance to reduce digital inequalities. What does Edition stands for? Full form पूछा गया है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Essential digital infrastructure and service network, ठीक है। E stands for essential, D stands for digital infrastructure and service network. Next question 65, Which state recently got its first Doppler weather radar that was inaugurated by Union Minister Harshvardhan on the 146th Foundation Day of India Meteorological Department in January 2021? किस राज्य को हाल ही में अपना पहला डॉपलर मौसम रडार मिला है, जिसका उद्घाटन किसने किया है? केंद्रीय मंत्री हर्षवर्धन ने जनवरी 2021 में भारत मौसम विज्ञान के 146वें स्थापना दिवस पर किया था। वो जगह कौन सा था? Uttarakhand. Next question, which country participated in the second virtual event Prarambh Startup India International Summit 2021? तो दो दिवसीय आभासी कार्यक्रम प्रारंभ स्टार्टअप इंडिया इंटरनेशनल समिति समिट 2021 में किन देशों ने भाग लिया? किन देशों ने भाग लिया था?
किन देशों ने भाग लिया है दो दिवसीय आभासी कार्यक्रम प्रारंभ में? ये लिया है बिम्स्टेक, है ना। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. Okay, next question क्या है? Question number sixty three, sorry sixty seven, where is India's first labour movement museum located? Bharat का पहला श्रम आंदोलन संग्रहालय कहाँ स्थित है? ये केरल में एक जगह है, कौन है? अलापुझा, यहाँ पे जो है ये किया गया है, ठीक है, है ना, option number four. Next, which state government renamed Gorewara international zoo as Baba Saheb Thackeray Gorewada international zoological park? किस राज्य सरकार ने गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर का नाम बदलकर बाबा साहेब ठाकरे गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय प्राणी उद्यान कर दिया है? तो ऑब्वियस सी बात है बाबा साहेब ठाकरे कहाँ के हैं? महाराष्ट्र ही होगा इसका right answer. Next question, who was the first recipient of Mullah medal? Okay, तो फर्स्ट रेसिपिएंट कौन थे मुल्लाह मेडल के? ये थे अजिंक्य रहाणे, है ना। अजिंक्य रहाणे जो है ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Who was awarded the Nelson Mandela World Humanitarian Award? Nelson Mandela विश्व मानवतावादी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? विश्व मानवतावादी से किसे सम्मानित किया गया है? ये किया गया है रवि गायकवाड़ को, ठीक है। Nelson Mandela World Humanitarian Award Ravi Gaikwad. Next, which state top in the second edition of Indian Innovation Index 2020 under major state category? तो प्रमुख राज्यों की श्रेणी के तहत भारतीय नवाचार सूचकांक 2020 के दूसरे संस्करण में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पे था? Second edition of Indian Innovation Index 2020 कौन था शीर्ष पे? तो कर्नाटक, टॉप पे था कर्नाटक। नेक्स्ट है, what was India's rank in the 2021 military strength ranking listed by Global Firework? Global Firework Fire Power sorry Global Fire Power द्वारा सूचीबद्ध 2021 मिलिट्री, ठीक है, मिलिट्री स्ट्रेंथ रैंकिंग में भारत का रैंक कौन सा है? भारत का रैंक कौन सा है? फोर्थ है, ठीक है, भारत फोर्थ स्टैंड पे है।
पहला यूएसए, दूसरा चाइना। नेक्स्ट है, which country will chair the UNSC counter terrorism committee for 2022? 2022 के लिए यूएनएससी काउंटर टेररिज्म कमेटी की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? वो कौन करेगा? भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपके स्क्रीन पर, which country first indigenously developed satellite Amazonia first will be launched by ISRO? ISRO द्वारा किस देश का पहला स्वदेशी रूप से विकसित उपग्रह अमेजोनिया फर्स्ट लॉन्च किया जाएगा? ब्राजील। ठीक है, ब्राजील यहाँ पे राइट आंसर है। Next, which portal was launched by Ministry of Education to provide training to teacher through various online training models? तो विभिन्न ऑनलाइन परीक्षण मॉडल के माध्यम से शिक्षकों को परीक्षण प्रदान करने के लिए शिक्षा मंत्रालय द्वारा कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया है? और उस पोर्टल का नाम है निष्ठा। ठीक है, निष्ठा उस पोर्टल का नाम है, option number C. Next question क्या है? क्वेश्चन नंबर 76 में, Who was recently appointed as the new chairman and chief executive officer of the Railway Board under the Ministry of Railway on January 2021? जनवरी 2021 को हाल ही में रेल मंत्रालय के तहत रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सुनीत शर्मा को, है ना, सुनीत शर्मा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which state has won the best performing state award in the annual event of Pradhan Mantri Awas Yojana Award 2019 awarded by PM Modi on January 2021? जनवरी 2021 को पीएम मोदी द्वारा प्रदान किए गए प्रधानमंत्री आवास योजना पुरस्कार 2019 के वार्षिक आयोजन में किस राज्य ने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्य का पुरस्कार जीता है? और वो राज्य था उत्तर प्रदेश। ठीक है ना, उत्तर प्रदेश यहाँ पर राइट आंसर है। देखिए उत्तर प्रदेश जो है फर्स्ट पोजीशन पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Where is the world's longest railway platform being constructed as of January 2021? जनवरी 2021 तक दुनिया के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? वो किया जा रहा है हुबली रेलवे स्टेशन, कर्नाटक, है ना। Next question, when was World Braille Day annually observed by United Nation? संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रतिवर्ष विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है फोर्थ जनवरी को, है ना, फोर्थ जनवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? India flagged off the forty eighth Indian scientific expedition to dash from the Margao port Goa on January 2021।
तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? अंटार्कटिका। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? When was World Day of War Orphan observed annually across the globe? विश्व युद्ध अनाथों का विश्व दिवस प्रतिवर्ष विश्व भर में कब मनाया जाता है? ये कब मनाया जाता है? ये होता है सिक्स जनवरी को, है ना, option number A. Next question, the Commonwealth of cricket, इस बुक के ऑथर कौन है? द कॉमनवेल्थ ऑफ क्रिकेट, इनका नाम है रामचंद्र गुहा, है ना, कॉमनवेल्थ ऑफ क्रिकेट के ऑथर रामचंद्र गुहा। नेक्स्ट है कि भारत के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के इक्यानवे संस्करण को India personality of the year award से सम्मानित किया गया है। किसे सम्मानित किया गया है? The fifty first edition of International Film Festival of India conferred the Indian Personality of the Year Award and it goes to Vishwajit Chatterjee, है ना, विश्वजीत चैटर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका 84 में? Who is the first, who is India's first Covid vaccine recipient, है ना, भारत का पहला कोविड वैक्सीन प्राप्तकर्ता कौन है? पहला किसको मिला है वैक्सीन? मनीष कुमार को, है ना, Manish Kumar. Next question, the National Disaster Response Force celebrated its sixteenth raising day on. राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल ने डैश को अपना सोलहवां स्थापना दिवस मनाया, एटीन्थ जनवरी को, है ना, एटीन्थ जनवरी को। Next, what is the full form of Saksham? Saksham का फुल फॉर्म क्या है? संरक्षण का फुल फॉर्म क्या है? संरक्षण काश माता महोत्सव, है ना। नेक्स्ट है, which state recently organised its first ever bird festival Kalrav at the Nagi Natki bird sanctuary? तो किस राज्य ने हाल ही में नागी नकटी पक्षी जो है अभयारण्य ने अपना पहला पक्षी उत्सव कालराव आयोजित किया? किसने किया कालराव आयोजित? बिहार ने। Name the author of the book Manohar Parrikar off the record. Manohar Parrikar off the record पुस्तक के लेखक का नाम बताइए। इनका नाम क्या है? वामन सुभा प्रभु, है ना, option number D. Next, who among the following has been given the additional charge of the AYUSH ministry? तो आयुष मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार किसे दे दिया गया है एडिशनल चार्ज? किरण रिजिजू को, है ना। Next, what is the theme of India digital summit 2021?
क्या था थीम? तो Atmanirbhar Bharat start of new decade, ये थीम था इंडिया डिजिटल समिट 2021 का, Atmanirbhar Bharat start of new decade. Next है Joe Biden became the dash president of the United States, है ना। डोनाल्ड ट्रंप हट गए हैं, उनके जगह पे जो बाइडेन आ गए हैं। ये कैमे राष्ट्रपति हैं यूएस के। यहाँ पर करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? फोर्टी सिक्स यहाँ पे करेक्ट आंसर है, ऑप्शन में ही नहीं दिया हुआ फोर्टी सिक्स, है ना, इसको आप करेक्ट कर लीजिएगा। फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स प्रेसिडेंट बने हैं ये। Next, one of the oldest train of Indian Railway the dash has been renamed as Netaji Express. भारतीय रेलवे की सबसे पुरानी ट्रेनों में से एक डैश का नाम बदलकर नेताजी एक्सप्रेस कर दिया गया है। वो ट्रेन का नाम क्या है? हावड़ा कालका मेल। हावड़ा कालका मेल उस ट्रेन का नाम है। नेक्स्ट है which of the following state will inaugurate the first child friendly police station in the state. निम्नलिखित में से कौन सा राज्य, राज्य में पहला बाल सुलभ पुलिस स्टेशन का उद्घाटन करेगा? चाइल्ड फ्रेंडली पुलिस स्टेशन कौन सा स्टेट जो है इनाग्रेट कर रहा है? वो है Uttarakhand. The Indian Army is to conduct a large scale joint military exercise dash in the Andaman Sea and Bay of Bengal. तो भारतीय सेना को अंडमान सागर और बंगाल की खाड़ी में बड़े पैमाने पर संयुक्त सैन्य अभ्यास डैश आयोजित करना है, कवच करना है, ठीक है, Kavach is the right answer. Next, the international custom day ये कब होता है? अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस किस दिन मनाया जाता है? 26 जनवरी को, ठीक है, 26 जनवरी। Next, which state has launched the scheme Pankh Abhiyan for girls empowerment? किस राज्य ने बालिका सशक्तिकरण के लिए पंख अभियान योजना शुरू की है? गर्ल्स एम्पावरमेंट पंख अभियान, वो राज्य है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपके स्क्रीन पर? The tri service joint amphibious exercise AMPEX 21 was held in which state? त्रिसेवा संयुक्त उभयचर अभ्यास एम्फेक्स 21 किस स्थान पर आयोजित किया गया था? वो स्थान था Andaman and Nicobar islands.
Marcelo Rebelo de Sousa has won the second term as the president of which country? Marcelo Rebelo de Sousa, de Sousa, अच्छा, de Sousa has won the second term as the president of which country? ये बने हैं पोर्तुगल के, ठीक है, पुर्तगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? How many Padma award has have been announced for year 2021? इस बार पद्मा अवार्ड कितने लोगों को दिया गया है? टोटल 119 लोगों को दिया गया है। ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग पढ़ लेंगे, यहाँ पर देख लीजिए, ये आप पीडीएफ से पढ़ लेंगे इसको, ओके, कि पद, ये पद्म विभूषण 7 लोगों को दिया गया है और पद्म भूषण 10 लोगों को दिया हुआ है, ठीक है। और पद्म श्री तो बहुत सारे लोगों को दिया गया है, 112 लोगों को, नहीं 102 लोगों को ना, 17 यहाँ हो गया, 119 लोगों को दिया गया। अब उसमें से जो इम्पोर्टेंट होगा वो कभी कर देंगे, है ना। फिलहाल इन दोनों को तो याद कर लीजिएगा, इसमें से क्वेश्चन रहेगा। और आज का हमारा CURRENT AFFAIRS का लास्ट क्वेश्चन कि होलोकॉस्ट रिमेम्बरेंस डे ये कब होता है? अंतर्राष्ट्रीय प्रलय, प्रलय स्मरण दिवस विश्व स्तर पर कब मनाया जाता है? और वो डेट है 27 जनवरी, ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन जनवरी जो है यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है आपका जनवरी 2021 का जितना भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस था, 100 क्वेश्चंस, ये सब मैंने इस वीडियो में करवा दिया है। और आप खुद फील किए होंगे कि एक से लेकर 100 क्वेश्चंस में एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं था जो कि इम्पोर्टेंट ना हो, है ना। तो एग्ज़ाम में टाइम कम है, इसीलिए इम्पोर्टेंट कॉम्बिनेशन जो है ये आपको सिर्फ प्रोवाइड किया जा रहा है क्रीम क्वेश्चंस के साथ है, है ना। मिलेंगे आपके साथ फरवरी बेस्ट 100 में, तब तक के लिए आप अपना और पढ़ाई करते रहिए, है ना। ओके, चलिए फिर ऑल द बेस्ट।